बेक टू स्कूल की एक और सबसे इंपोर्टेंट वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ यह 11 वीडियो है EBS Pedagogy के एक कोर्स के अंदर जो सीटेड जनवरी 2021 में आपके 125 प्लस नंबर लेने में बहुत मदद करेगी इस पूरी सीरीज के अंदर यह 11 वीडियो है अब तक 10 वीडियो करा चुका हूँ जो मैं नहीं देखिये तो देख लीजेगा क्योंकि अब तक जितने भी एकजाम आये हैं वो सारे कोशन हमारी इन वीडियो के अंदर है और आगे जब एकजाम आपका 2021 में आएगा तो आप यह देखेंगे कि जिन भी स्टुडेंट्स ने हमारी इन सीरीज से तयारी की थी वो 125 प्लस नंबर तो लेकर ही आए हैं और उनका एकजाम भी बहुत अच्छे से क्लियर हुआ है तो 11 वी वीडियो को शुरू करने से पहले जैसा कि आप लोग हमारे बैक टू स्कूल की अंडूइड अप्लिकेशन के बारे में जानते हैं जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में और पहले कमेंट में मिल जाएगा वहाँ से हमारी इस एप को इंस्टॉल करो कि इस एप के अंदर मोक टेस्ट, नोट्स, पीडिएफ दोनों लेंग्विज में है और टेट एग्जाम्स आपका कहीं नहीं रुकने वाला है अगर आपने ये एप इंस्टॉल कर ली तो जल्दी से एप इंस्टॉल कीजिएगा सब्सक्रिप्शन आज लिया है रुपाली ने, कल किसी ने नहीं लिया, आज रुपाली ने लिया तो मैं नाम शेयर जरूर करता हूं जो लोग सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आप भी लीजिए, आपका भी नाम शेयर होगा और आपका एग्जाम 100% क्लियर होगा तो चलिए दोस्त अपनी क्लास को शुरू करते हैं जिसमें हम EVS पैडा गोजी के 10 सबसे तगड़े कोशन करने वाले हैं और यह 11 वीडियो है आपकी तो देख लो 10 वीडियो को कितना जाद आप लोगो ने सपोर्ट किया तबी 11 वीडियो लेकर आया हूँ शुरू करें दोस्तों पहले कोशन से प्रात्मिक्स तर की EVS की पाठ्य पुस्तुकों में कवीताओं और कहानियों को सम्मिलित करने का कारण क्या है यह पहला कोशन है Poems and stories have been included in EVS textbook for primary stage in order to विद्यारतियों को साहितिक रूची विक्सित करने के लिए develop literacy skills in student Second question है आपका विशेक के अधिगम में आमोध परमोध प्रदान करना Provide fun and enjoyment in learning of the subject मूल संकल्पनाओं के अधिगम में वर्दी करना Enhanced understanding of fundamental concept या फिर have a chance in routine and monotony of presentation of content विशेवस्तु को प्रस्तुत करने की नित्यचरिया और एक अरस्ता में परिवर्तन करना आप कवीता और कहानिया जो है include करते हैं EVS की book के अंदर ताकि जो wishy है जो subject है उसकी learning को आप आमोध परमोध के साथ बना सके यानि कि वो काफी अच्छे से हो मजा आए बच्चों को पढ़ते हुए EVS को इसलिए कानी और कवीता एड करते हो छोटे बच्चों के लिए especially दूसरा question है EVS कक्षा में सामाजिक ऐस अमानताओं पर अधिक बल देने के लिए निमल लिकित में से कौन सा अधिक प्रभावी अनुभव होगा which one of the following will be more effective learning experience to emphasize more on social equalities in an EVS class आप एक EVS की class में ये दिखाना चाते हैं ये समझाना चाते हैं कि हमारे समाज में कितनी ऐस हमानताएं हैं गरीब अमीरों के बीच में XYZ आप एक वीडियो दिखाएंगे showing video film on related issue संबंदित मामलों पर vicious बासरना या उजित करेंगे organizing special lecture on related issue संबंदित मामलों पर quiz परतोगीता का संचालन करेंगे conducting a quiz contest on the issue या फिर विद्यार्थियों से समुह परियोजनाओं का भार अपने उपर लेने के लिए करेंगे asking the student to undertake group projects पता ही आप क्या करेंगे आप बच्चों को खुद समाज में बेज देंगे उनको project देंगे और उनको कहेंगे कि आप देखिए दोनों समुह देखिए जो समाज में देखिए समाजिक ऐस समान रूप से जिनके साथ बेदबाव होता है और जिनके साथ ऐस समान रूप से बेदबाव होता है आप सिधा समाज में जाईए और पता लगाईए ठीक है इसलिए आप क्या करेंगे EVS के अंदर ज्यादा से ज्यादा आप बच्चों को प्रोजेक्ट देंगे याद रखना प्रोजेक्ट वर्क देंगे जिसमें बच्चे खुद अपने जो है सारी जीजा निकालेंगे प्रोजेक्ट वर्क एक तीर से कई निशाने लगा देता है तो लास्ट वाला आंसर होगा अगला देखते हैं क्या है लाइक करते रहो याद जितना जदा लाइक करोगे उतनी जदा वीडियोस दूँगा मैं आपको और कोई भी ऐसा सब्जेक्ट निया जिसकी वीडियोस मैं दे नहीं रहा हूँ आपको निमन में से कौन सा प्राइमरी स्कूल में ईवियस टीचिंग के एक अब्जेक्टिव में से नहीं है Which of the following represent one of the objective of teaching ईवियस at primary school अच्छा प्राइमरी एक्लासिज में जवाब की प्राइमरी एक्लासिज होती है प्राइमरी एक्लासिज में ईवियस क्यों पढ़ाया जाता है ईवियस क्यों To make learner aware of technical term and definition यनकी student को तक्नीकी शब्दों परिवाशाओं के बारे में बताने के लिए बिल्कुल नहीं परिवाशा है थोड़ी रटवानी है To assess technical terms related to EVS EVS related तक्नीकी शब्दों का आकलन करने के लिए बिल्कुल गलत To inform the learner about the books they should read to expand their knowledge पुस्तकों के बारे में सिक्षार्थियों को सूचित करने के लिए ताकि वे अपने ग्यान का विस्तार करने के लिए बिल्कुल गलत बाहर की दुनिया के साथ स्कूल में सिक्षार्थियों के अनुबव को जोड़ने के लिए To connect the experience of the learner in school with the outside world यही इसका right answer होगा एक स्कूल के अंदर आप EBS क्यों कराएंगे पहली बात तो यह कि आपको environment को save करना है आगे आने वाले time के लिए लेकिन NCF 2005 ने साफ कहा है कि जब आप social studies को primary level पर पढ़ाते हो तो आप बच्चों को train करना चाहते हो ताकि वे अपने nature, अपने समाज और अपने culture इन तीनों के बीच में सामंजस से स्थापित कर पाएं एक understanding मन पाए हर एक चीज़ के बारे में जो अलग-अलग resource है उनके बारे में जानकारी हो और resourcefulness आए बच्चे में यानि कि बच्चा खुद काबिल बने हर चीज़ को solve करने के बच्चे की curiosity को nurture किया जाए बच्चे की creativity को पोशित किया जाए अलग-अलग activities में बच्चा participate करे engage किया जाए बच्चे को exploratory things के अंदर hands-on activity बच्चे को दी जाने चाहिए through observation, classification, inference इन सब चीज़ों से बच्चे को सीखने के लिए मौका देना चाहिए तो बाहर की दुनिया के साथ school में विद्यार्थियों के अनुपोगों को जोड़ने के लिए last वाला जो है याँ पर answer होगा अगला question देखते हैं क्या है अगला question है कक्षा 5 की NCRT की परियावर्ण अध्यन की पाठ्यापुस्तंग में परतेक पाठ के अंत में एक खंड को शामिल किया गया है हम क्या समझे यह सुझाव दिया गया है कि इस खंड में शामिल परिशनों के उत्रों का सही या गलत के रूप में अकलन नहीं किया जाएगा आप क्या समझे? बच्चे को पहले तो पूरा चैप्टर पढ़ना होता है, उसमें हर एक चीज को समझने होता है, और जो उसकी अंतरात्म, जो उसकी एसेंस होती है पार्ट की, वो यहाँ पर लिखनी होती है, जो बच्चे ने समझा हो पूरे पार्ट के अंदर. मेन मेन बात जो बच्चे ने उस पार्ट से समझी हो, और उसको टीचर चैक करता है, लेकि नंबर नहीं देता, यानि कि इनफॉर्मली जो है चैकिंग होती है, तो यह किसलिए होती है, इस इस तरपर बच्चे सही उतर नहीं लिख सकते हैं, यह देखने के लिए, यह आकलन कर है, हर चैप्टर के लास्ट में जब वो लिखा हुआ कुछ देखेगा, तो उसे पता लगया कि बच्चे कितना सीख रहे हैं और कैसे सीख रहे हैं, आचल कक्षा 5 में परियावन अद्दिन की कक्षा में अकसर गहन जाच परताल करके, जहां गहन जाच परताल वाले और कलपनात्मक परक परशन पूछती है, उसके दवारा इस परकार करने का उदेश्य है, डैश में सुधार करना है, आचल फ्रिक्वेंटली आस्क प्रोबिंग एंड इमेजिनेटिव कॉशन इन हर क्लास 5 EBS क्लास, वाई डूइंग सो सी एम सैट इंप्रूविंग, आचल बा बीकिंग स्किल में, ये सारे के सारे चिंतन कोशल में वो विकास चाहती है, तो आचल दुवारा ये जो करना है, ऐसा चिंतन कोशलों में सुधार करना होगा, चिंतन कोशल वो मेंटल एक्टिविटीज होती है, जिनसे आप प्रोब्लम सॉल्व करते हो, डिसीजन लेते हो, कोशन पूछते हो योजना बनाते हो प्लैनिंग करते हो और अपने विचारों का मुल्यांकन भी करते हो सूचना कोई कठा भी करते हो तो यह सब आपके चिंतन कोशलों में आ गया तो आंसर यहां पर C होगा नेक्स्ट कोशन है आपका निमन में से कौन सा प्रिया वन की कक्षा में रुपात्मक आकलन का समुचित कारिया नहीं करता है यह सिर्फ बच्चे के अंदर इंप्रूवमेंट करने के लिए होता है लेकिन आपको नहीं बताना है बहाँ पार्ट में दी गई महतवपूर्ण शब्दावली की परिभाशा की वाक्या देना एक्स्प्लेन दी डेफिनेशन ओफ इंपोर्टेंट टरम्स गेवन इन दी लेसन ये बिलकुल नहीं होगा ये इसका अंसर होगा यहां पर फॉर्मेटिव असेस्मेंट में आपको सिर्फ ये देखना है कि लर्निंग कैसी चल रही है फॉर्मेटिव असेस्मेंट में पार्ट के लास्ट में दिये गए शब्दावलियों की परिभाशाओं का कोई भी स्था नहीं है अगला कोशन है प्रात्मिक्स तरपर ईवियस पढ़ाने के लिए निमल लिकित में से कौन सा पहलू सबसे महतपून होना चाहिए विच वन ओफ दी फॉलोविंग शुड बी ए मोस्ट इंपूर्टन एस्पेक्ट ओफ इवियस टीचिंग अट प्राइमरी लेवल आकलन में स्फलता प्राप्त करना अचीविंग सक्सेसिन एसेस्मेंट बिल्कुल गलत है इवियस में सबसे जरूरी आकलन तो हो नहीं सकता लर्निंग से उपर आकलन रिख दिया आपने कैसे हो जाएगा अंसर विज्ञान की आधारबूत कंसेप्ट को समझना बिल्कुल गलत कनेक्टिंग लर्नर्स टू नेचुरल एंड सोशो कल्चरल एनवारमेंट बिल्कुल ठीक है सीखने वालों को प्राकर्तिक और सामाजिक सांसकर्तिक प्रियावर्ण से जोड़ना बिल्कुल ठीक है बच्चे का जोग प्रियावर्ण है उसके साथ बच्चे का कनेक्शन आपको फिल कराना पड़ेगा वरना कोई फायदा है नहीं तो हमेशा याद रखना कि EBS सिक्षन में प्रात्मिक स्थर पर बच्चों को प्राकर्तिक और सामाजिक सांसकर्तिक वातावर्ण के साथ संबंध स्थापित करने में महतवपूर्ण रोल प्ले करना चाहिए स्टुडेंट्स की सोच को व्यवारिक बनाने के साथ साथ प्रभावी उपकर्ण के भी रूप में यूज़ करने वाली होनी चाहिए तो अप्शन नमबर सी होगा यहां पर अगला है कवीता परियावन अद्धन की कक्षा में गरीबी, निरक शर्ता और वर्ग ऐसा बानता जैसे सामाजिक मुद्धों पर बल देना चाहती है निमल लिकित में से कौन सा अधिगम अनुबव इस उदेश्य की प्राप्ति में अधिक प्रभावी होगा यानि कि कवीता वांस वू एंफेसाइज मोर उन social issues like poverty, literacy and class inequality in an EVS class which of the following learning experience will be more effective to achieve this objective वो चाहती है कि बच्चे अवेर हों कि हमारे समाज में कितनी एस अमानता है चाहे वो पैसो को लेकर हो चाहे वो पोस्ट को लेकर हो X, Y, Z तो सबसे प्रभावी क्या करवा सकती है तरीका classroom में ये concept समझाने के लिए मुद्धों पर विशेश वाक्षानों का आयोजन करके गलत हो जाएगा organizing special lecture on related issue lecture क्या करेंगे इसमें कुछ भी नहीं asking the student to prepare charts and charts to related social issue विधार्तियों को सम्मदित सामाज मुद्धे पर chart तैयार करने के लिए कहना सिख्षार्तियों को सम्मदित जानकार एकत्त करने और उनका विसलेशन करने के लिए सामुहिक पर योजना के लिए कहना asking the student to undertake group activity to collect and analyze related information option यही होगा ऐसी ऐसी समस्याओं का जब आपको समदान करने है तो आप बच्चों को कैसा वर्क देंगे group work आप बच्चों को कैसा कारिये देंगे सम्मुह कारिये तो यहाँ पर option number C आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा next question देखते हैं क्या है शालनी कक्षा 5 के सिख्षार्तियों को portion पर आधारित एक चैप्टर से परिचित कराना चाहती है उसे क्या करना चाहिए शालनी wants to introduce the topic on nutrition to her class 5th student what she should do शामपट पर पाचंत नतर का आरेक बनाना चाहिए draw the diagram of the digestive system on blackboard पोशक तत्वों से बरपूर विबिन परकार के बोजन के उधारन देने चाहिए give example of different food rich in nutrients विबिन परकार के बोजन को परदर्शित करने वाले चार्ट का परियोग करना चाहिए use chart showing different kind of food या फिर सिक्षारतियों से कहना चाहिए कि वे अपने टिफिन बोक्स खोले उसके तत्वों का उलोकन करे और बाद में उन्हें व्याख्या करने चाहिए ask student to open their tiffin boxes see their contents followed by explanation तो ये last वाला जो आपका option है ये बिलकुल ठीक हो जाएगा क्योंकि nutrition, portion के बारे में आपको जानकारी देनी है बच्चों को तो आप क्या करेंगे उनका सीधा उनका ही tiffin खुलवा लेंगे और direct, real life से ही आप जो है example देकर पढ़ाने लग जाएंगे तो ये best होगा, last वाला EBS में किसी अच्चे गरह कारियों को मुख्यत है किस पर केंदरित होना चाहिए a good home assignment in EBS should primarily focus on उन्रावर्ति और प्रबली करन पर यानकी revision and reinforcement पर ये होती है revision और ये होता है reinforcement master learning पर विस्तारित अधिगम के लिए चुनोतिया और उतेजना challenge and excitement for extended learning better utilization of time answer याँ पर होगा C challenge and excitement for extended learning EBS में हमेशा extended learning वाली ही चीज़े होने चाहिए यानि कि EBS के अंदर आपके गुरू जी आपको किसी topic के बारे में कुछ बता दे और फिर आगे आप खुद उसके बारे में खोजो तो EBS में जो अच्छा गर्यकारी होगा वो classroom में किये गए काम को घर पे जाके आगे बढ़ाने वाला होगा extended learning करने वाला होगा extended learning जो classroom में किया उससे आगे थोड़ा सा तो option number six is the right answer of it आज की EBS की पेड़ा गोजी की class में भी दोस्त मैंने आपको 11 वीडियो दे दिये EBS के content की class में पहली class भी आज डल चुकी है तो EBS पूरे तरीके से हमने चालू करी दिया है 11 वी वीडियो दोस्त 10 वीडियो इससे पहले किया देख लीजिएगा और subscription आपने नहीं लिया है तो subscription जरूर लो 10,000 से ज़्यादा student इंस्टॉल करके हमारी आपका फायदा उठा रहे हैं आप भी करिए यार subscription लीजिए और next वीडियो में आप लोगों से मैं मिलता हूँ इस वीडियो को like करना है दोस्तों तक share करना है और नीचे ये भी बताना है कि ये वीडियो कैसे लगी next वीडियो में मिलता हूँ दोस्त take care, bye